हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, सलाम, नमस्ते दोस्तों। आज है दिसंबर 5 2022 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह फिर से आज हम लोग कुछ टॉपिक्स करने वाले हैं। देखिए आज नंबर ऑफ टॉपिक्स काफी कम है, थैंकफुली अपना टाइम बचेगा, लेकिन आज इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो ये है, एक तो ई रूपी वाला है जो हम लोग करेंगे और एक आज का editorial सेक्शन है जो कि Soil Degradation के बारे में है। तो यहाँ से तो डायरेक्ट क्वेश्चन आने के बिल्कुल चांस हैं, तो मेंस के पर्सपेक्टिव से काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ई रूपी वाला भी मेंस के पर्सपेक्टिव से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Prelims के हिसाब से इसमें कुछ ज्यादा खास चीजें हैं नहीं। OPEC plus की बात करते हैं तो ये ज्यादातर टॉपिक Prelims के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहता है, लेकिन कभी कभार कुछ जैसे कभी ऑयल प्राइसेस के बारे में आजकल जब रशिया यूक्रेन का क्राइसिस चल रहा है तो एग्जाम्पल वगैरह देने के काम आपके आ सकता है। Trafficking वाला तो एक बहुत पुराना सा टॉपिक है, आता भी रहता है बार बार एग्जाम में, तो Prelims में भी और मेंस में दोनों में ही आ सकता है। और उसके अलावा जो चाइना आजकल वही इंडियन ओशन के अंदर जो हरकतें कर रहा है, है ना, तो उसके बारे में भी एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पे दिया हुआ है। एक दो खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एडिशनल आर्टिकल भी एक दो हम लोगों ने यहाँ पे डाल दिए आपके लिए। आ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले सभी बच्चों ने क्या करना है, video को लाइक करना है। अगर आप रेगुलरली देखते हैं तो ऑफकोर्स करते ही होंगे, बताने की आपको रिक्वायरमेंट भी नहीं है वैसे तो। और कमेंट सेक्शन में अपनी अटेंडेंस जरूर दिया करें, पता चलना चाहिए मुझे कि कौन से स्टूडेंट हमारे रेगुलर एनालिसिस देखते हैं। तो आज है भैया क्या, आज है वर्ल्ड सॉइल डे, ठीक है, आज वर्ल्ड सॉइल डे है और इसकी जो थीम है वो है सोइल्स वेयर फूड बिगिंस। देखिए आजकल ऐसे क्वेश्चंस आते नहीं है एग्जाम में, मतलब थीम बेस्ड। पहले ऐसा होता था, कुछ साल पहले एक क्वेश्चन थीम बेस्ड आया ही करता था। कोई पर्टिकुलर डे हुआ, मान लो कोई आ, कोई ह्यूमन राइट्स का डे मनाया जाता है, एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है, उसके थीम पूछ लिया करते थे। But still you never know, कभी भी UPSC अपना सिस्टम चेंज कर सकता है, तो थीम वगैरह को ध्यान होना चाहिए। और जहां तक क्लासेस की बात है Foundations course की, आपको बता दूं कि जनवरी से हम लोग अपना Foundations course लॉन्च करने वाले हैं। तो अगर किसी स्टूडेंट को ज्वाइन करना है तो डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा और आप हमारी वेबसाइट को जाके भी विजिट कर सकते हैं। बाइलिंगुअल क्लासेस रहती हैं तो आपको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और one to one classes in the sense के लाइव क्लासेस होती हैं, आप क्लास में डाउट पूछ सकते हो, सब चीजें कर सकते हो। चलिए आज फ्रंट पेज पे एक आर्टिकल है, in rare gesture Iran shuts morality police. Morality police सब समझते हो ना, मोरालिटी पुलिस कोई रियल पुलिस नहीं होती है। जैसे हमारे यहाँ पे होता है ना, कई बार इंडिया में भी होता है, पार्क में अगर एक लड़का लड़की बैठे हुए हैं बेंच पे, वो आराम से बैठ के बात कर रहे हैं, तो कोई लोग आ जाते हैं, वो जो कल्चर को प्रोटेक्ट करने के जो चौधरी बनते हैं, आप यहाँ पे कैसे बैठे हो, क्यों बैठे हो, अपने माँ बाप का नंबर दो, ये गलत है, सही है, हमारी संस्कृति के अगेंस्ट में है, वैसा होता है ना। और जैसे कई बार जो जैसे गर्ल्स होती हैं, मान लो उन्होंने मिनी स्कर्ट पहन रखी है या अपनी एक जीन्स पहन रखी है, रिप्ड जीन्स, तो उनके खिलाफ बयानबाजी शुरू हो जाती है, उनको लोग क्वेश्चन करना शुरू कर देते हैं। तो वही है मोरालिटी पुलिस, ठीक है। इसी तरह की मोरालिटी पुलिस जो है वो ईरान के अंदर भी है, जो कि नॉर्मल पुलिस से अलग होती है। जैसे मैंने आपको बताया, इसके अंदर सिविल सोसाइटी मतलब नॉर्मल जनता के लोग ही होते हैं जो अपने आप को कल्चर का, रिलीजन का ठेकेदार समझते हैं, उस तरह के लोग होते हैं।
तो आपको पता ही है कि जिस तरह से ईरान के अंदर प्रोटेस्ट चल रहे हैं, राइट। प्रोटेस्ट की शुरुआत इसलिए हुई थी बिकॉज एक 22 ईयर ओल्ड एक वीमन थी, कुर्दिश ओरिजिन से भी बिलोंग करती थी और उन्होंने अपने सर के ऊपर जो हिजाब होता है वो प्रॉपर तरीके से नहीं पहन रखा था। तो वहाँ पे मोरालिटी पुलिस ने उनको क्वेश्चन किया, उनको अरेस्ट किया और बाद में पुलिस प्रोटेक्शन मतलब पुलिस कस्टडी में ही उनकी मौत हो गई। उनके फैमिली वालों ने कहा कि उनको मारा पीटा गया है। उसके बाद से ईरान के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट शुरू हो गए, एंटी हिजाब प्रोटेस्ट जिसको भी बोला जा रहा था शुरुआत में। और वीमेन जो है अपने अपने हिजाब को उतार रही थी, जला रही थी, बालों को काट रही थी पब्लिक में। वो सब चीज़ें आपने मीडिया में बहुत सारी वीडियोस देखी ही होंगी। तो वहाँ से उस चीज़ों की शुरुआत थी। शुरुआत तो वो एंटी हिजाब मूवमेंट से हुई थी। वीमेन का कहना है कि बहुत सारे वीमेन का कहना है कि जो हिजाब पहनने की ज़बरदस्ती उनको की जाती है वो उनके फ्रीडम को कर्टेल करता है, उनके फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है और ये उनके सप्रेस करता है, बेसिकली वीमेन को सप्रेस करता है उनके अधिकारों को। तो वो सब चीज़ें वहाँ पे चल रही थी। लेकिन आपको पता ही है कि चीज़ें जो है एक चीज़ से शुरू होती हैं लेकिन फिर वो एस्केलेट हो जाती हैं। तो शुरुआत हुई थी एंटी हिजाब से, लेकिन अभी चल रहा है वहाँ पे एंटी हिजाब के साथ साथ इकोनॉमिक जो सिचुएशन चल रही है ईरान के अंदर, यू नो अमेरिकन सैंक्शंस की वजह से बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन है ईरान में, वो सब चीज़ें हो रही हैं। तो भी सरकार के खिलाफ जो है वो चीज़ें हो रही हैं। तो जब इतने बड़े लेवल पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं भैया, 400 प्लस लोगों की डेथ हो चुकी है अभी तक प्रोटेस्ट में। तो ईरान ने एक अजीब सा मुंह, अजीब तो नहीं कहूंगा इन द सेंस के हाँ अजीब ही है वैसे तो देखा जाए, जो एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड नहीं था ईरान से, तो उन्होंने मोरालिटी पुलिस को कुछ टाइम के लिए अभी शट डाउन कर दिया है। तो जो लोग ठेकेदार समझ रहे थे अपने आप को रिलीजन को, खास खास बोल दिया है कि आप ये सब नहीं करोगे। और ऐसा भी नहीं कि मोरालिटी पुलिस ईरान में शुरुआत से ही है, ऐसा नहीं है। 1979 में जब इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ था, उसमें जो अमेरिका की सपोर्ट वाली जो सरकार थी उसको ओवरथ्रो कर दिया गया था बाय न्यू गवर्नमेंट, ठीक है। और वो जो नई गवर्नमेंट थी काफ़ी रिजिड थी और उन्होंने वहाँ पे स्ट्रिक्ट इस्लामिक लॉज को इम्प्लीमेंट किया, जिसमें स्ट्रिक्ट ड्रेस कोड भी आते हैं और वो वीमेन और मेन दोनों के लिए होते हैं, ठीक है, अपने अपने हिसाब से होते हैं। तो वहां से उसकी शुरुआत हुई थी। लेकिन फॉर्मल वे में 2006 में इसकी शुरुआत हुई थी, जब वहां के प्रेसिडेंट थे मोहम्मद अहमद, पता नहीं कैसे बोलते हैं इसको, अहमदीनेजाद, ठीक है। तो ये जब प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने उनको फॉर्मल तरीके से मोरालिटी पुलिस को वहां पे इंक्लूड किया। और मोरालिटी पुलिस को ईरान के अंदर कहा जाता है गश्त ए एरशाद या फिर गाइडेंस पेट्रोल। तो ये लोग क्या करते हैं, पब्लिक में घूमते रहते हैं, पार्क्स वगैरह में, मॉल्स वगैरह में, वहाँ पे देखते रहते हैं भाई कोई औरत के सर पे हिजाब है कि नहीं, उसने जीन्स तो नहीं पहन रखी है, स्कर्ट तो नहीं पहन रखी है, तो उसको टोकते हैं, पकड़ते हैं, कई बार वायलेंस भी किया जा सकता है। तो इस तरह की चीज़ें वहाँ पे होती हैं और इसकी वजह से ईरान में ये सब यहाँ पे किया गया है। आगे देखना रहेगा ये लोग आगे कहाँ तक जाते हैं। चलिए।
OPEC plus to continue present output despite fresh sanctions on Russia. Russia के ऊपर तो सैंक्शंस लगा ही रहे हैं western countries, European Union and all that. Why? Because Ukraine की क्राइसिस की वजह से। और ये सबसे ज्यादा जो टारगेट्स किया जा रहा है रशियन के सैंक्शंस को, वो किया जा रहा है ऑयल की वजह से, क्योंकि यू नो वेरी वेल कि रशिया का जो मेजर इनकम का जो साधन है वो ऑयल ही है, ऑयल और नेचुरल गैस। तो इसीलिए जो है उसके ऊपर सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं ताकि रशियन ऑयल की जो यू नो बिक्री है वो कम से कम हो सके और रशिया की इनकम कम से कम की जा सके। तो रशिया की इनकम तो होती है ऑयल से, यू नो वेरी वेल। और उसके लिए ग्रुप है जिसका नाम है OPEC. OPEC is like a cartel, ये कार्टेल है। आप मतलब इस तरह से समझ लीजिए जैसे आ, मार्केट के अंदर जैसे जो आठ दस जो बड़े बड़े जो प्लेयर्स हैं जो UPSC की तैयारी करवाते हैं, IAS की तैयारी करवाते हैं, मान लो उनके जितने भी मालिक हैं वो आपस में, उनका एक व्हाट्सएप ग्रुप है, वो आपस में दोस्त हैं और वो डिसाइड करते हैं कि भाई हम लोग सिविल सर्विसेज के लिए जो फीस है वो पाँच लाख रखेंगे, पाँच लाख रुपए फीस रखेंगे और एक इंस्टीट्यूट के अंदर हंड्रेड से ज़्यादा सीट्स नहीं होनी चाहिए। मान लो उन्होंने ये डिसाइड कर लिया तो क्या होगा, क्योंकि सीट बहुत कम है, डिमांड बहुत हाई है कोचिंग के लिए, तो बच्चे पाँच लाख रुपए देने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। जब सप्लाई कम होती है, डिमांड ज़्यादा होती है, तो ऑटोमेटिकली प्राइस हाई हो जाता है। इसी तरह से इकोनॉमी काम करती है। तो यही चीज़ बहुत पहले नाइनटीन सिक्सटीज़ में कुछ अरब कंट्रीज ने भी समझ लिया था, उन्होंने कार्टेल बनाया। और ये वो कंट्री है OPEC country, oil producing exporting country, जो सबसे ज्यादा ऑयल प्रोड्यूस करती हैं, एक्सपोर्ट करती हैं। तो इन्होंने ऐसे ही ग्रुप बनाया नाइनटीन सिक्सटीज़ में, जिसे ओपेक कहा गया। बाद में इस ग्रुप के अंदर दूसरी कंट्रीज भी जुड़ती चली गई। तो जब जब भी इनको लगता है कि इनकी इनकम कम हो रही है, मार्केट में ऑयल सप्लाई बहुत ज्यादा हो गई है, प्राइस डाउन जा रहे हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, अपनी सप्लाई को कट कर देते हैं। सप्लाई कट कर देते हैं, demand of course already high रहती है, तो जो क्रूड ऑयल का प्राइस है वो इंक्रीज होता रहता है, क्योंकि इन कंट्रीज की इनकम जो है वो ऑयल के ऊपर ही डिपेंड करती है। तो ये है थोड़ा सा ओपेक और OPEC प्लस के बारे में। इंटरनेशनल मार्केट में क्योंकि कोविड की वजह से जो है रिसेशन के माहौल भी बन रहा है, उसके अलावा चाइना की बहुत सारी सिटीज जो है बंद पड़ी रहती हैं कोविड की वजह से, तो चाइना में भी डिमांड कम हो रही है ऑयल की, यूरोप के अंदर भी डिमांड कम हो रही है। तो ओवरऑल इंटरनेशनली इस समय क्रूड ऑयल की डिमांड प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है, गिरते चले जा रहे हैं। तो जिसकी वजह से इन्होंने डिसाइड किया कि भाई हम लोग सप्लाई को कम करेंगे ताकि डिमांड को उसको प्राइस को इंक्रीज किया जा सके। तो ये पूरा माहौल यहाँ पे जो है इस समय बन रहा है। थोड़ा बहुत अगर वो कंटेंट पढ़ना है तो OPEC प्लस के बारे में डेफिनेटली आप जाके पढ़ सकते हैं। OPEC प्लस में जो है ओपेक कंट्रीज के अलावा अजरबैजान, बहरीन, ब्रुनेई, कजाकिस्तान, देखिए रशिया भी यहाँ पे है, ठीक है, साउथ सुडान और सूडान, ये सब आपको पता होना चाहिए। OPEC प्लस का कंसर्न जो है इंडिया के बारे में तो ऑफकोर्स है। इंडिया का भैया 84% जो ऑयल आता है ऑफ कोर्स वो ओपेक कंट्री से ही आता है, तो जैसे ही उनकी सप्लाई ऊपर या नीचे होती है तो इंडिया के ऊपर तो डेफिनेटली फर्क पड़ता ही पड़ता है, हमारे कंज्यूमर को हर्ट करता है और हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है वो भी और ज़्यादा ब्रॉड हो जाता है उसकी वजह से, राइट। तो थोड़ा पढ़ सकते हो, नाइनटीन सिक्सटीज़ में ओपेक की शुरुआत की गई थी। शुरुआत में पांच कंट्री थी इसके अंदर, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia और वेनेजुएला। बाद में जो है इसमें दूसरी कंट्री जुड़ती चली गई, ठीक है, वो थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। और ये कंटेंट एक्चुअली ऊपर वाला मैंने ओपेक की वेबसाइट से ही उठाया है, तो अगर आपको थोड़ा और डिटेल में पढ़ना है तो आप ओपेक की वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Traffickers are moving online in search of victim. देखिए पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ह्यूमन Trafficking क्या होती है। ट्रैफिक तो आप समझती हो ना, किसी भी चीज़ को ट्रांसपोर्ट करना, ट्रांसफर करना एक जगह से दूसरी जगह पे। तो यहाँ पे ह्यूमंस को ट्रैफिक किया जाता है, उनको ट्रांसफर किया जाता है, ट्रांसपोर्ट किया जाता है उनकी मर्जी के बिना, फोर्स करके, फ्रॉड करके, धोखाधड़ी करके उनको ट्रांसफर किया जाता है। जैसे आप ये समझ लीजिए कि जैसे मुंबई में, आ, मुंबई में कोई एडवर्टीजमेंट निकला और उस एडवर्टीजमेंट में ये लिखा गया कि भाई हमें जो है दो हीरोइन की ज़रूरत है, ठीक है, और वो फ्रेश फेस होनी चाहिए, उनकी एज जो है वो सिक्सटीन से ट्वेंटी के बीच में होनी चाहिए, ये हाइट होनी चाहिए, ऐसे ऐसे करके वो लोग एडवर्टीजमेंट देते हैं। अब बहुत सारी गर्ल्स जो है ऑल ओवर इंडिया उसके लिए अप्लाई करती हैं और उनको मुंबई बुला लिया जाता है, ठीक है। जब उनको मुंबई बुला लिया जाता है, उनको किडनैप टाइप का कर लिया, उनके उनके ऊपर फोर्स किया जाता है, उनको लालच दिया जाता है, डर दिया जाता है, तो उसकी वजह से जो है वो सेक्स रैकेटिंग वगैरह में होता है और उनको Trafficking भी किया जाता है। उनको हो सकता है वो सऊदी अरेबिया में, रशिया, कहीं भी भेज सकते हैं। तो इस तरह से चीज़ें काम करती हैं। कई बार डायरेक्ट, डायरेक्ट जो है वो सेलिंग परचेजिंग होती है, किडनैपिंग भी होती है और उस तरह से। तो ये है आपका पूरा ह्यूमन, अ, जो है Trafficking रहता है। इंडिया में जो ह्यूमन Trafficking को लेकर कई सारे लॉज बने हुए हैं। आर्टिकल, अ, ट्वेंटी थ्री हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में है, उसके अलावा हमारे पास नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का, अ, इमोरल, अ, Trafficking प्रिवेंशन एक्ट है, सेक्शन थ्री सिक्सटी सिक्स है एंड ऑल दैट। ये तो मैंने आपके लिए जो है, अ, डाल रखा है कंटेंट सेल्फ स्टडी के लिए। आर्टिकल क्या कहता है? आर्टिकल देखिए ये कहता है भाई, देखिए कोविड के समय में क्या हुआ, जब चीज़ें बंद हो गई तो जो नॉर्मल तरीके से Trafficking होती थी वो नहीं हो पा रही थी। तो जैसा कि ट्रैफिकर लोग तो क्रिमिनल लोग तो और भी ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, तो वो डिजिटल वर्ल्ड में घुस गए। तो वो लोग क्या करते हैं, जो यंग बच्चे होते हैं, वैसे तो किसी की भी Trafficking हो सकती है, लेकिन वो यंग बच्चों को ज़्यादा टारगेट करते हैं। ऑनलाइन क्लासरूम्स होती हैं, गेमिंग प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, मैट्रिमोनियल साइट्स के थ्रू, डेटिंग ऐप्स के थ्रू, चैट ऐप्स वगैरह के थ्रू और लोन ऐप्स वगैरह के थ्रू, ठीक है, इनके थ्रू वो लोगों से बात करते हैं, उनको फंसाते हैं और बाद में उनको धमकी दिया जाता है और Trafficking वगैरह वो सब होता है। यूजुअली जो राजस्थान, वेस्ट बंगाल, झारखंड और मध्य प्रदेश, इन स्टेट्स के अंदर ऑलरेडी इंडिया में Trafficking बहुत ज़्यादा थी। तो जब ऑनलाइन के थ्रू Trafficking हो रही है तो यहाँ पे बहुत सारे केस यहाँ पे आ रहे हैं। पंजाब में, राजस्थान में बहुत सारे एग्जाम्पल आपको ऐसे नजर आते हैं, आ, जिसमें, आ, कोई यंग जो वीमेन होती है, क्योंकि देखिए कोविड में क्या हुआ ना, फोर्टी परसेंट लोगों ने कोविड के समय में इंटरनेट चलाना शुरू किया।
क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस वगैरह होती थी। और वो यंग बच्चे होते हैं, स्कूल के बच्चे होते हैं, 15-16 साल के बच्चे होते हैं, गर्ल्स होती हैं, बॉयज़ होते हैं, तो उनको फंसा लिया जाता है। फंसा लिया जाता है उनको ल्यूर किया जाता है सोशल मीडिया के थ्रू, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी जाती है, चैट की जाती है, फिर वो झूठे मूठे प्यार में पड़ जाते हैं, फिर वो घर, उन घर से भाग जाते हैं, है ना, बॉयज़ और गर्ल्स। और जब वो घर से भाग जाते हैं तो एक्चुअली वो ट्रैफिकर्स का पूरा ट्रैप होता है, उस ट्रैप में फंस जाते हैं, फिर बाद में उनकी Trafficking होती है। तो इस तरह के बहुत सारे केस आते हैं और रिलेशनशिप के थ्रू, ब्लैकमेलिंग के थ्रू, कई बार आपके जो फोटोग्राफ्स वगैरह हैं सोशल मीडिया पे उनको जो है मॉर्फ किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है। तो बड़ा रिस्की है सोशल मीडिया पे अपनी फोटोग्राफ्स वगैरह को डालना, कई बार उसकी मिसयूज़ किया जा सकता है, ठीक है। तो और वो सब चीज़ें यहाँ पे डेफिनेटली होती हैं अनफॉर्चुनेटली। तो ये पूरा आर्टिकल है जो कहता है तो कैसे बचा जा सकता है इन चीज़ों से। एक तो बेटर अवेयरनेस चाहिए ऑफ कोर्स, और हमारी लॉ एनफोर्समेंट जो एजेंसीज हैं उनको बेटर ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू ये सब चीज़ें होती हैं तो हाईली एडवांस्ड होती हैं और काफ़ी ज़्यादा एनक्रिप्टेड भी होती हैं, तो प्रॉपर ट्रेनिंग की भी ज़रूरत यहाँ पे पड़ती है। बाकी डिटेक्शन प्रॉपर तरीके से होना चाहिए ऑफ कोर्स, और जैसे डिजिटल शक्ति वगैरह का जो प्रोग्राम है जो कि अवेयरनेस के लिए यूजुअली चलाया जाता है, इस तरह के और प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट है। तो कोई रोबस्ट सॉल्यूशन तो इन्होंने नहीं बताया है, बस बाकी यही है, अवेयरनेस ही यहाँ पे काम करता है। आप भी यंग हो, अगर आप भी किसी ऐसे सोशल मीडिया के थ्रू या किसी इन तरह के एप्लीकेशंस के थ्रू अगर आपको थोड़ा सा भी भनक लगती है कि जिससे आप बात कर रहे हो अननोन पर्सन से, वो जेन्युइन नहीं है या आ, कुछ भी कर रहा है, तो डेफिनेटली आपको भी अवेयर होना चाहिए उसके लिए। वो ह्यूमन Trafficking के केस भी हो सकता है, राइट। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी ह्यूमन Trafficking के केस होते हैं, बट येस आपको खुद अवेयरनेस की रिक्वायरमेंट होती है। किसी के ऐसे जाल में मत फंसें, लालच में मत फंसें फंसें किसी ऐसे रिलेशनशिप में को भी अवॉइड कर सकते हैं और अपना एग्जाम के ऊपर फोकस करिए, ठीक है जी। चलो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। Why has the Reserve Bank of India introduced e rupee? देखिए वर्ड के अंदर तो रूपी लिखा हुआ है, मतलब नॉर्मल करेंसी है, लेकिन साथ के साथ ई भी जोड़ दिया इन्होंने, रूपी ई, ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक, तो है तो ये रुपया, 10 रुपया, 5 रुपया, 500 रुपया, 1000 रुपया, है तो रुपया, लेकिन वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है। तो ये आपकी पॉकेट में, आपके पर्स में नहीं रहेगा, ये आपके मोबाइल फोन में रहेगा और वो वैसे ही काम करेगा जैसे आपके नॉर्मल नोट काम करते हैं। अब आप समझ रहे होंगे सर ये क्या बात हुई, हम लोग तो पहले ही यूपीआई का यूज कर रहे हैं, वो भी तो हमारे फोन में रहता है, तो ये ई रूपी उससे अलग कैसे हुआ? देखिए फर्क होता है, बताता हूं, देखिए क्या होता है। यूपीआई के थ्रू जो आप पैसा यूज करते हो वो आपके बैंक अकाउंट में होता है, ठीक है, वो आपके बैंक अकाउंट के सेविंग अकाउंट में होता है। उस सेविंग अकाउंट के ऊपर बैंक आपको हल्का फुल्का कुछ ना कुछ इंटरेस्ट रेट पे करता है, मान लो 3 4% 5% पे करता है, वो आपका सेविंग अकाउंट है। लेकिन जो आपके पॉकेट में कैश होता है वो तो आपका सेविंग अकाउंट नहीं होता है ना, वो तो आपके पास हार्ड कैश होता है। तो ये जो ई रूपी है ये आपके हार्ड कैश के जैसा होगा, यानी कि ये आपका सेविंग अकाउंट नहीं होता है।
आपके बैंक का सेविंग अकाउंट नहीं होता है, ये आपकी पॉकेट में पड़ा, it's like a current account जिसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट रेट नहीं लगता है, मतलब आप, आपको बैंक जो है कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करता है। It is something like a current account. आप पैसा दीजिए, पैसा लीजिए, बात खत्म, लेकिन कैश के थ्रू नहीं, ई रूपी के थ्रू। तो ये जो है आरबीआई काफी समय से प्लानिंग कर रही थी, और सिर्फ आरबीआई नहीं बल्कि चाइना, अमेरिका और कई यूरोपियन कंट्रीज में ऑलरेडी, अ, ये प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं। तो हम लोगों ने भी अभी एक्सपेरिमेंट के पर्पज़ के लिए, अ, कुछ लिमिटेड सिटीज़ में जो है इसको शुरू किया है, जैसे मुंबई, अ, बेंगलुरु, दिल्ली, है ना। अब आगे अगर ये सक्सेसफुल रहता है तो डेफिनेटली इस पर और ज़्यादा काम होगा। तो ई, अ, डिजिटल रूपी क्या होता है मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। इस डिजिटल रुपीज़ की ज़रूरत क्यों है, क्यों इसकी रिक्वायरमेंट पड़ी, ये आपके लिए ज़रूरी है। और एग्जाम में इस तरह के सवाल डेफिनेटली मेंस में यहाँ से सवाल आएगा, पूछेगा आपसे what do you understand by e rupee, discuss the needs and the challenges regarding the implementation of e rupee. Simple सा क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, तो उसका पूरा आंसर जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है। ई रूपी क्या होता है आपको समझ गए। ई रूपी की रिक्वायरमेंट क्यों है, देखिए करेंसी को प्रिंट करने में बहुत खर्चा आता है, ठीक है। तो पहली बात आपको करेंसी प्रिंट नहीं करनी पड़ेगी, आपका पैसा वैसे ही बचेगा आरबीआई का बहुत सारा रुपया। दूसरी बात, करेंसी को मैनेज करने में बहुत दिक्कत आती है भैया, कैश को मैनेज करने में तो दिक्कत आती है ना। बैंकों को करोड़ों रुपया करोड़ों रुपया मैनेज करना पड़ता है, उसके लिए आपको स्टोरेज रूम की रिक्वायरमेंट होती है, आप उसको ट्रांसपोर्ट करते हो एक जगह से दूसरी जगह पे, उसमें भी आपको बहुत मेहनत लगती है, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आता है, लॉजिस्टिक बहुत सारे खर्चे होते हैं, तो वो भी सरकार का पैसा बचेगा। तो एक तो वो ईजी रहने वाला है। दूसरी बात, वो बड़ी बड़ी बात है, फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इसका यूज़ करेंगे, तो इसको ट्रैक करना भी आसान है, है ना। देखिए आप कैश को ट्रैक नहीं कर सकते जो आपकी पॉकेट में होता है, सरकार उसको ट्रैक नहीं कर सकती, वो ब्लैक मनी से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, लेकिन ई रूपी को इजीली ट्रैक किया जा सकता है। मान के चलिए कि 20 साल के बाद इंडिया से जो नोट करेंसी है, हार्ड करेंसी, वो पूरी तरह से खत्म हो गई, सिर्फ ई रूपी ही आप यूज कर सकते हो आफ्टर 20 ईयर्स मान लो। तो अगर आप कोई आदमी ड्रग्स परचेज करने जाता है या कोई भी ऐसा सामान परचेज करने जाता है जो इलीगल है, उसकी जैसे ही ट्रांजैक्शन होगी वो आरबीआई को पता चल जाएगा, है कि नहीं। तो ये कहीं ना कहीं उस तरीके से भी आप इसको समझ सकते हो। तो इसको ट्रैक करना आसान है, मैनेज करना आसान है, स्टोरेज करना आसान है, तो इसकी वजह से इसको जो है यहाँ पे यूज किया जा रहा है। और सरकार क्रिप्टो करेंसी को भी डिस्करेज करना चाहती है, वो भी रीजन है इसके पीछे इसको यूज करने का। गवर्नमेंट चाहती है कि क्रिप्टो करेंसी को डिस्करेज करें, आ, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी लोगों को आसान लगता है यूज करना। इंडिया में तो खैर इसको लीगल डिक्लेयर कर दिया गया, बट स्टिल अभी भी अगर कहीं पर डिजिटल करेंसी यूज हो रही है तो ये उसका अच्छा ऑल्टरनेटिव हो सकता है, क्योंकि ई रूपी की जो टेक्नोलॉजी है बेसिकली वो क्रिप्टो करेंसी वाली ही है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, ठीक है। उसके अलावा भी ये ट्रांजैक्शन आपकी फास्ट हो सकती हैं, है ना, people to people, people to business relationship improve हो सकते हैं ई रूपी का यूज करके, तो वो कुछ चीज़ें भी डेफिनेटली यहाँ पे हैं, लेकिन रिस्क तो हमेशा रहता ही है।
है ना। आ, सबसे बड़ा रिस्क तो भैया हैकिंग का ही है। आपके मोबाइल फोन को अगर हैक कर लिया गया तो आपका पूरा पैसा वैसा चोरी यहाँ पे डेफिनेटली हो सकता है। सिर्फ वही नहीं, यहाँ पे एक और बड़ा रिस्क ये है, अब ये समझ के देखिए कि जो बैंक होते हैं भैया, बैंकों का सबसे बड़ा फंक्शन क्या होता है? बैंकों का फंक्शन होता है डिपॉजिट को एक्सेप्ट करना। आप जैसे लोग, मेरे जैसे लोग डिपॉजिट करते हैं, उस डिपॉजिट को फर्दर जो है लोन में कन्वर्ट करके आगे बिजनेस आगे आगे देना, मतलब किसी को भी दे सकते हैं, आप भी ले सकते हो, हाँ, home loan, car loan, Adani Ambani भी ले सकते हैं। और इससे बैंकों का प्रॉफिट होता है, इससे हमारी इकोनॉमी चलती है, क्योंकि इससे इन्वेस्टमेंट बढ़ता है, बिजनेस ग्रो होता है, है कि नहीं। आप ये मान के चलिए जब इन्फ्लेशन बढ़ता है, ठीक है, तो रुपये की वैल्यू डाउन चली जाती है, या फिर इंटरेस्ट रेट कम हो गया तो लोग, अगर इंटरेस्ट रेट बहुत ही कम हो गया तो लोग क्या करेंगे, अपने बैंकों के सेविंग अकाउंट को ई रुपी में कन्वर्ट करवा सकते हैं। आप समझ लीजिए जब ई रुपी में कन्वर्ट हो जाएगा तो बैंकों का डिपॉजिट, बैंकों में डिपॉजिट कम हो जाएगा, डिपॉजिट कम होगा तो भैया लोन के लिए पैसा नहीं बचेगा, तो भैया जो बिजनेसमैन लोग वो कहाँ से लोन लेंगे, और इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ेगा, बिजनेस नहीं बढ़ेगा, इकोनॉमी नहीं बढ़ेगा, जीडीपी कम होगा, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। ये भी इसका एक लॉन्ग टर्म जो है नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस हो सकता है, ऐसा इकोनॉमिस्ट लोगों का मानना है। क्रिटिक्स लोगों का यह भी मानना है कि भाई इससे ना आरबीआई एक डिक्टेटर के जैसे काम कर सकती है, लोगों के मन में ये गलत फीलिंग जा सकती है कि आरबीआई आपको हमेशा ट्रैक कर रही है, है ना। तो और इसमें क्या होगा, बहुत बार ऐसी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं जो लीगल होती हैं, लीगल होती हैं, लेकिन कई बार हो सकता है लीगल एक्टिविटी को भी गलती से इलीगल डिक्लेयर किया जा सकता है, तो वो सब चक्कर में भी हो सकता है इसको बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल ये ना हो। तो ये कुछ कुछ जो है चीज़ें यहाँ पे डेफिनेटली इन्होंने बात कही है। तो these are there are some risk also, there are and need also. तो कई सारे एस्पेक्ट हम लोगों ने यहाँ पे किए हैं कि क्रिप्टो करेंसी क्या होती है, ठीक है, इसकी नीड क्या है, चैलेंजेस क्या हैं और बेनिफिट्स क्या हैं। अगर इतना भी आपको पता है, तीन चार पॉइंट, आप आराम से एग्जाम में एक बढ़िया आंसर लिख सकते हो, है ना। चलिए एक और छोटा सा आर्टिकल है, कहता है भैया एक्सप्लेन सेक्शन है, China's moves in the Indian Ocean. देखिए यार वही बात है, जब किसी के पास पैसा आता है ना, वो चारों तरफ हाथ पैर मारने की कोशिश करता है, जहां वो पहले सोचता भी नहीं था। तो चाइना का वैसे तो इंडियन ओशन से कोई खास लेना देना नहीं है, हाँ मतलब वैसे तो लेना देना है, फोर्टी फिफ्टी परसेंट का जो ट्रेड है चाइना का वो इंडियन ओशन के थ्रू ही होता है, लेकिन टेरिटोरियली चाइना को बहुत ज़्यादा इंडियन ओशन से मतलब नहीं होना चाहिए। लेकिन ऐसा तो चाइना करता नहीं है। चाइना तो आर्कटिक के अंदर भी इंटरफेयर कर रहा है, इंडियन ओशन में भी कर रहा है, और इंडियन ओशन के अंदर बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जो कि चाइना के कर्ज के नीचे दबी हुई हैं।
है ना, डेट ट्रैप पॉलिसी जो चाइना की है, उनका यूज करके चाइना इंडियन ओशन में अपने इन्फ्लुएंस को इंक्रीज करना चाहता है। तो चाइना ने अभी क्या किया, थोड़े समय पहले, अभी लास्ट वीक ही एक मीटिंग बुलाया, एक कॉन्फ्रेंस किया, ठीक है। China's international development cooperation agency जो है, इसने उस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करवाया था और इसमें इन्होंने बहुत सारे कंट्री से लोगों को इनवाइट किया था। तो वो वेबसाइट का, चाइना का ये कहना है कि 19 कंट्रीज से जो इंडियन ओशन के अंदर कंट्रीज पड़ती हैं, उन्होंने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था, जिसके अंदर ऑस्ट्रेलिया और मालदीव से भी इनवाइट किया गया था। हालांकि ऑस्ट्रेलिया मालदीव के कुछ ऑफिसर्स ने वहाँ पे डेफिनेटली गए थे, पार्टिसिपेट किया था। ऑस्ट्रेलिया और मालदीव की सरकार का ये कहना है कि ऑफिशियली उनकी गवर्नमेंट की तरफ से कोई नहीं गया, कोई प्राइवेट कैपेसिटी में गया तो हम लोग कुछ नहीं कह सकते। हाँ देखिए, जैसे ऑस्ट्रेलिया के एक एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर रड, वो भी गए थे वहां पे, लेकिन वो पर्सनल कैपेसिटी में गए हैं। तो एक तो चाइना ने ये सब किया है, ठीक है। तो ये कंट्री का नाम आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, कौन कौन सी कंट्री ने पार्टिसिपेट किया था, ये याद करने की जरूरत नहीं है, बस एक कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया मालदीव वाला मैंने आपको बता दिया, इन्होंने कहा कि भैया हम लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो ये चीज़ें बार बार रिपीट यहाँ पे हो रही हैं। इंडिया यहाँ पे कहाँ पे स्टैंड करता है? चाइना का ये कहना है कि हम लोगों ने इंडिया को इन्वाइट किया था, लेकिन वो इन्विटेशन ऑफिशियल प्रॉपर तरीके से नहीं आया था, और अगर आ भी जाता तो इंडिया ऑफ कोर्स उसके अंदर नहीं जाता। फ्यूचर में भी चाइना का यह कहना है कि हम लोग इंडिया को इन्वाइट करेंगे क्योंकि इंडिया इंडियन ओशन के अंदर बहुत बड़ा प्लेयर ऑलरेडी है, लेकिन इंडिया तो ऑफकोर्स वहां पे जाएगा नहीं क्योंकि चाइना की इंटेंशंस अच्छी नहीं है। चाइना भाई वहां पे अपना जो मिलिट्री ट्रैकिंग वेसल्स है कभी वो लेके आता है, कभी हम्बनटोटा पे अपनी न्यूक्लियर सबमरीन लेके आता है, है ना, कभी कुछ करता है, कभी कुछ करता है। तो चाइना की नीयत अच्छी नहीं है, तो इसलिए इंडिया वहां पे जाएगा नहीं। दूसरी बात, इंडियन ओशन के अंदर ऑलरेडी अरेंजमेंट है, है ना, हमारे पास आई ओ आर ए है ऑलरेडी, जिसके अंदर 23 कंट्रीज हैं। तो भैया जब ऑलरेडी वहां पे अरेंजमेंट है तो आप नया अरेंजमेंट क्यों कर रहे हो? क्या मतलब है उस चीज का? कोई मतलब नहीं है ना। तो इसीलिए जो है इंडिया तो ऐसे ही पार्टिसिपेट यहाँ पे करेगा नहीं, और उसकी इंटेंशन सबको पता है। चाइना का तो ये कहना है कि भाई हम तो, मैं तो ब्लू इकोनॉमी के लिए कर रहा हूँ, है ना, मैं तो कैपेसिटी इंक्रीज करना चाहता हूँ इन कंट्रीज की, मैं हेल्प करना चाहता हूँ, वो सब फालतू की बातें हैं। सबको पता है चाइना का क्या यहाँ पे रोल है, है ना। तो ये कुछ आर्टिकल यहाँ पे दिया गया है। बाकी जहां तक इंडियन ओशन की पोजीशन की बात है तो फिलहाल इंडिया की जो डोमिनेंट पोजीशन है उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता इंडियन ओशन के अंदर। बाकी कोशिश करते रहो, हम भी अपनी कोशिश करेंगे, आप भी करिए, ठीक है जी। चलो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। Poor soil management will erode food security, ठीक है। देखिए यहाँ से आराम से एक क्वेश्चन भी आप बना सकते हो of course. What is soil degradation, what is soil degradation, discuss the reasons और discuss the factors responsible.
and suggest some solutions, suggest some solutions. ठीक है, 150 वर्ड्स 10 मार्क्स में आप इसको लिख सकते हैं। देखिए ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, इकोलॉजी, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, मतलब बहुत घुमा फिरा के क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, आपको सीधा सीधा कंटेंट लिखना रहता है। चलिए, तो भाई सोइल तो बहुत ज़रूरी है, सोइल के बिना काम नहीं चल सकता, क्योंकि सोइल जो है वो प्लांट्स को सपोर्ट करती है। सोइल के बिना प्लांट्स नहीं और प्लांट्स के बिना हम नहीं, क्योंकि फूड जो जो प्रोड्यूस करते हैं वो प्लांट ही करते हैं। हम लोग प्लांट बेस्ड फूड कंज्यूम करते हैं। कुछ लोग बच्चे बोलेंगे सर हम लोग जो, मैं तो चिकन खाता हूँ, मैं तो कभी सब्जियां खाता ही नहीं, तो क्या, क्या मैं कैसे प्लांट के ऊपर डिपेंड हूँ? अरे भैया जो चिकन आप खा रहे हो वो तो प्लांट ही खा रहा है ना, जो चिकन फीड खा रहा है वो कहाँ से आ रहा है? वो तो प्लांट से ही आ रहा है ना। तो अल्टीमेटली सोर्स क्या है? प्लांट्स ही है। और प्लांट्स का सोर्स क्या है? सोइल है। तो इसलिए सोइल बहुत क्रूशियल है, है ना, न्यूट्रिशन के लिए, इवन वाटर रिटेंशन के लिए। जो ग्राउंड वाटर के अंदर हमारा जो ग्राउंड वाटर होता है उसके अंदर पानी कहाँ से जाता है? तो सोइल के थ्रू ही होके तो जाता है ना, फिल्टर होके। तो सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, कार्बन सिंक, सोइल जो है, soil is the largest, second largest carbon sink. कितनी CO2 जो है ग्रीन हाउस गैसेज हैं वो सोइल के अंदर डिसोल्व रहती हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ है यहाँ पे ऑफ कोर्स। और ड्रोट्स के टाइम पे, फ्लड्स के टाइम पे आ, हमारी बहुत हेल्प करता है सोइल। तो soil is very crucial building block है हमारे अर्थ के ऊपर लाइफ का, तो इसलिए इसको प्रोटेक्ट किया जाना बहुत ज़रूरी है। तो सोइल डिग्रेड हो रही है, लेकिन डिग्रेड मतलब उसकी क्वालिटी डाउन हो, डाउन हो रही है, और न्यूट्रिशन वाइज भी, क्वांटिटी वाइज भी, क्वालिटी वाइज भी, तो उसे डिग्रेडेशन कहते हैं। कारण क्या है डिग्रेडेशन का? न्यूट्रिशन लॉस हो रहा है, वेजिटेशन लॉस होगा तो न्यूट्रिशन लॉस भी होगा। पॉल्यूशन बहुत बड़ा रीजन है, industrial activity, mining, waste treatment proper तरीके से नहीं होता। एग्रीकल्चर भी एक रीजन है सोइल डिग्रेडेशन का, क्योंकि बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स वगैरह हम लोग यूज़ कर सकते हैं, करते हैं, पेस्टिसाइड वगैरह का यूज़ करते हैं, और जो कंटेमिनेटेड वाटर होता है उससे इरिगेशन करते हैं। तो there are lot of reason जिसकी वजह से सोइल डिग्रेडेशन होता है। इसका कॉन्सिक्वेंस क्या होता है? कॉन्सिक्वेंस वही होता है, न्यूट्रिशन और फूड इनसिक्योरिटी, है ना भैया। जब फूड प्रोडक्शन कम होगा तो हमें खाने के लिए भोजन नहीं मिलेगा। एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी थ्रेटेंड होती है, over a period of time जो जमीन होती है वो बंजर हो जाती है, इनफर्टाइल हो जाती है, तो एग्रीकल्चर एक्टिविटी ही वहाँ पे हिंटर होती है। In situ biodiversity conservation, water quality वगैरह ये डिक्लाइन होता है, ओवरऑल डाइवर्सिटी हमारी कम हो जाती है। Socio economic wellbeing of the land development dependent communities, ऐसी कम्युनिटी जो भैया पूरी तरह से एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड करती हैं तो उनका तो पूरा काम ही खत्म हो जाएगा। तो these are some of the things जो कि उसका कॉन्सिक्वेंस होता है। बट जब प्रॉब्लम है तो सोल्यूशन भी है, और प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने के लिए गवर्नमेंट ने ऑलरेडी कई सारे इनिशिएटिव यहाँ पे ले रखे हैं। तो हमारे यहाँ पे पांच, मतलब फाइव प्रोंग्ड स्ट्रेटजी है।
क्या करनी है, क्या करना है, एक तो सोइल को केमिकल फ्री बनाना है, ठीक है, दूसरा बायोडाइवर्सिटी को सेव करना है, ठीक है, उसके अलावा सोइल मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से करनी है, सोइल मॉइस्चर को मेंटेन करना है, Soil Degradation को रोकना है और सोइल इरोजन को प्रिवेंट करना है, ठीक है। डिग्रेडेशन और सोइल इरोजन, सोइल इरोजन होता है फिर डिग्रेडेशन होता है, और इंडिया में मेजरली जो सोइल इरोजन होता है वो वाटर की वजह से होता है। क्योंकि अब ये देख के चलिए कि इंडिया में मानसून जो है वो कितने महीने के लिए होता है, तीन से चार महीने के लिए मानसून होता है, बाकी के आठ नौ महीने क्या होता है, ड्राई कंडीशंस होती हैं, सोइल ड्राई रहती है यूजली। तो ड्राई जब सोइल रहती है तो उसके मॉलिक्यूल जो है वो वीक हो जाते हैं, और अचानक से जब बारिश होती है तो वो लीच आउट हो जाते हैं एकदम से, ऊपर वाली जो लेयर होती है सोइल की वो उखड़ जाती है। तो वाटर का जो, और फ्लड भी वगैरह बहुत फ्रिक्वेंटली हमारे यहाँ पे आती हैं, खासकर नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, बिहार में, यूपी में, उधर नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ना, तो वो सोइल इरोजन बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ पे होता है, तो उससे डिग्रेडेशन डेफिनेटली यहाँ पे हो जाता है। तो कुछ इनिशिएटिव हम लोगों ने ले रखे हैं, जैसे सोइल हेल्थ कार्ड। इससे क्या है, किसानों को अपनी सोइल के बारे में जानकारी टाइम टू टाइम मिलती रहती है, कौन से न्यूट्रिशन उसके अंदर कमी है, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना भी जो है हम लोगों ने यहाँ पे चला रखी है। उसके अलावा जो internationally food and agriculture organisation है, उन्होंने भी जो है नेशनल रेनफेड एरिया अथॉरिटी, मतलब वो इंडिया के साथ मिलकर काम कर रही हैं, जिसमें क्या है फोरकास्टिंग टूल्स को और अच्छे तरीके से डेवलप करना है। जैसे किसानों को एडवांस में बताना कि भैया बारिश कब होगी, कितनी होगी, अब वो सब करेंगे तो किसान जो है उसके हिसाब से एक्शन ले सकते हैं। खासकर ऐसे रीजन में, रीजन्स के अंदर जहाँ पर रेनफेड एरियाज हैं, मतलब जहाँ पे यूजली इरिगेशन रेन बेस्ड होती है, मानसून बेस्ड होती है, ठीक है, उस जगह पे जो है ये लोग काम कर रहे हैं। तो these are some of the initiative जो लिए गए हैं। कुछ स्पेशल इनिशिएटिव भी लिए गए हैं, खासकर अगर आप बात करें आ, कुछ स्टेट्स के अंदर, जैसे हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, मिजोरम, उड़ीसा, राजस्थान, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ के अंदर एफएओ ने इन स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर कई सारे स्टेप ले रखे हैं, जिसमें इनका जो मेजर फोकस है वो क्या है, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, अलग अलग तरह की क्रॉप्स आपको लगानी चाहिए अलग अलग सीजन्स में, और लैंडस्केप लेवल प्लानिंग, मतलब भूमि को समतल बनाना है, प्लेन बनाना है, स्मूथ बनाना है। इससे क्या होता है, वाटर की स्पीड कम हो जाती है, स्पीड कम होगा तो इरोजन कम होगा, इरोजन कम होगा तो डिग्रेडेशन कम होगा। तो ये कुछ कुछ किया जाना है। उसके अलावा दीन दयाल अंत्योदय जो योजना है हमारे पास नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत, इसमें भी कम्युनिटी बेस्ड लोगों को you know you know training देना है, इन्वॉल्व करना है, ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक फार्मिंग की जा सके, क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग में ज़्यादा केमिकल्स वगैरह यूज़ होते नहीं हैं, ठीक है। और एग्री न्यूट्रिशन गार्डन फार्मिंग आप कर सकते हो, होम गार्डनिंग कर सकते हो, किचन फार्मिंग गार्डनिंग वगैरह आप कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें डेफिनेटली यहाँ पे की जाती हैं। उसके अलावा और क्या करना है, वे फॉरवर्ड में क्या क्या लिखते हैं, वही हमेशा की तरह जो है बड़ी बड़ी बातें हम लोग लिखते हैं, है ना। अकेडमिया, पॉलिसी मेकर्स और सोसाइटी को एक साथ मिलकर बैठना चाहिए ताकि प्रॉपर तरीके से प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर सको, उसको मैनेज कर सको। ये कुछ कुछ चीज़ें हम लोग डेफिनेटली कर सकते हैं। उसके अलावा जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सभी का डिसीजन मेकिंग डेफिनेटली यहाँ पे होना चाहिए, राइट। हम लोग पर्सनल लेवल पे क्या कर सकते हैं? पर्सनल लेवल पे हम लोग ज़्यादा प्लांट्स लगा सकते हैं, है ना, वो हम लोग डेफिनेटली कर सकते हैं। किचन गार्डनिंग वगैरह हम लोग कर सकते हैं। और ऐसा फूड कंज्यूम कर सकते हैं जो कि लोकल प्रोड्यूस होता है, जिसे लोकल कम्युनिटी को भी बेनिफिट मिले, ठीक है। तो ये कुछ कुछ हम लोग यहाँ पर डेफिनेटली कर सकते हैं। तो सोइल इरोजन को लेकर अच्छा आर्टिकल आया है आज एक जीएस पेपर थ्री में, ये अच्छा editorial है। डिग्रेडेशन क्या होता है, सॉइल हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, आ, उसके रीजंस क्या हैं, कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, कौन कौन से स्टेप हम लोगों ने ले रखे हैं। तो एक अच्छा सा आंसर आपका डेफिनेटली यहाँ पे बन जाता है, ठीक है दोस्तों। तो आज इसी के साथ एनालिसिस को खत्म करते हैं। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी बताएं, अपने फैमिली मेंबर्स को भी दिखा सकते हैं। जरूरी नहीं है कि न्यूज़पेपर सिर्फ आप इसलिए पढ़ना कि यूपीएससी एस्पिरेंट हो, हर एक एजुकेटेड पर्सन को पता होना चाहिए कि क्या चल रहा है। तो अपने फ्रेंड्स को, फैमिली मेंबर्स को, रिलेटिव्स को, जिसको भी चाहे न्यूज़पेपर को, एनालिसिस को दिखाएं, क्योंकि सबके पास न्यूज़पेपर पढ़ने का टाइम नहीं होता है। लेकिन भैया आप ईयरफोन लगा के आराम से काम करते हुए एनालिसिस देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you very much, all the best and जय हिंद।